वेलकम तू सपनो का रहिसे हम अपने सभी दर्श्कों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनो का रहिसे पर स्वागत करते हैं आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर बतख का देखना अगर कोई वेक्ती सपने में बतख देखे तो इसका अर्थ क्या होता है चलिए आज हम आपको डीटेल से बताते हैं अगर किसी मेरे भाई ने किसी वेक्ती ने सपने के अंदर बतख मीन डख देखी है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला किसी सुन्दर महेला के साथ विवाह रचाएगा या उससे फ्रेंडशिप करेगा या फिर कोई सुन्दर मालो दोलत वाली बहुत जादा अमीर महेला उसकी गर्ल फ्रेंड बनेगी और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर ये देखे कि वो बतख को खेतों में चरा रहा है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला किसी ऐसी जाती का अफिसर, बडेरा, सर पंच या फिर उनका बड़ा बनेगा या राजा बनेगा जो जज़ादा इज्ज़ति वाली होगी और उनके पास बहुत ज़ादा रूपिया पैसा होगा या फिर इस वेक्ती को किसी ऐसी कॉम से बहुत ज़ादा मालप्रॉप्ट होगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर ये देखता है कि उसने बहुत जादा बतख देखी हैं तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर रंज, टेंशन और चिंता पाएगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर बतख देखे तो आप जानते हैं कि बतख की दो किसमे होती हैं नमबर एक वो बतख होती है जो के धरती पर पाई जाती है और दूसरे नमबर पर जो बतख होती है वो समंदर में और पानी में पाई जाती है तो अगर कोई वेक्ती धरती वाली बतख को देखे तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला किसी यातरा पर जाएगा और उसे दूसरे वेक्तियों के साथ मिल कर बहुत ज़्यादा रुप्या पैसा मिलेगा और वो बिजनस करेगा और उस बिजनस के अंदर बहुत ज़्यादा लाप उठाएगा और अगर कोई वेक्तिय सपने के अंदर पानी की बतख देखे तो इसका मतलब है कि उसे अपनी वाइफ से टेंशन परेशानी मिलेगी या फिर उसके अंदर वर्क करने वाली जो महिलाएं हैं वो उसके साथ अच्छे परकार पर काम नहीं करेंगी या फिर इसका मतलब ये भी होता है कि सपना देखने वाला वेक्ति किसी मोटी महिला के साथ विवाह करेगा और अगर कोई वेक्ति सपने के अंदर बतख की आवाई सुनता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाले को किसी के जलने की किसी की मरत्यू होने की या किसी के दूबने की खबर मिलेगी और अगर कोई वेक्ति सपने के अंदर ये देखे कि उसके हाथ में अंडा है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाले को आने वाले समय पर कुछ माल मिलेगा मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ